नमस्कार भारतवासियों, मैं हूं सोनू, Sonu nigam. कल मैंने एक बहुत ही प्रोफाउंड, बहुत ही हिलाने वाला एक वीडियो देखा जहां पर भारत की सेना का एक वीर जवान जंग पे जा रहा है और वो बता रहा है कि मैं अपनी टीम के साथ में इन रास्तों से गुजरने वाला हूं, आप लोग अपने घर में आराम कीजिए और चैन से रहिए, आप चिंता मत कीजिए, हम आपकी देखभाल करेंगे, हम आपकी रक्षा करेंगे। मैं हिल गया उसको देख के इस बात को कि सच्चाई क्या है और कैसे पूरा भारत इस बात से अनभिज्ञ है कि ये फौजी किन विषमताओं से गुजरकर हमारी रक्षा करते हैं। आज दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि चीन समझदारी की या प्यार की भाषा नहीं समझ पा रहा और वो हमारे देशवासियों को, हमारे फौजियों को चैलेंज कर रहा है, चुनौती दे रहा है। मेरा सिर्फ अपने आप से भी एक वायदा रहेगा और मैं आप लोगों से भी दरख्वास्त करना चाहता हूं कि अगर आपसे हो सके, जो कि होना चाहिए, असूलन होना चाहिए, तो चाइनीज, चाइनीज प्रोडक्ट का बहिष्कार किया जाना बहुत आवश्यक है। इतना तो हम कर सकते हैं हमारे फौजियों के लिए, इतना तो हम कर सकते हैं हमारे देश के लिए। लोग सीमा पर जाकर अपना खून बहा रहे हैं, अपनी जान दे रहे हैं और हम सिर्फ इतना नहीं कर सकते कि हम चाइनीज प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल बंद कर दें। मैं जानता हूं कि ऐसी कई चीजें होंगी जो आपको शायद त्यागने में बड़ा मुश्किल होगा, लेकिन अगर हम ये सब ठान लें, हम आपस में बात को ठान लें, तो शायद ये संभव है। मैं जानता हूं कि जूम कॉल्स हम लोग करते हैं, मैं भी इस्तेमाल करता हूं। अब मैं पूरी चेष्टा करूंगा कि जहां-जहां हो सके मैं उसको, उसका इस्तेमाल बंद कर दूं और पूरी तरह ही बंद कर दूं। हम और भी रास्ते ढूंढेंगे, अ, काम करने के, और ये मेरा अपने आप से वायदा है कि आज के बाद से मैं पूरी, अ, अपनी तरफ से पूरी एड़ी चोटी का जोर लगाऊंगा कि मेरी तरफ से चाइनीज ऐप्स का इस्तेमाल जीरो पे आ जाए। अ, जहां तक चाइनीज प्रोडक्ट्स का सवाल है, जो, स-, अ, सवाल है जो हमने खरीद रखे हैं, जो हमने खरीद रखे हैं उनको तोड़ने की जरूरत नहीं है, इससे हमारा ही नुकसान है, हमारे देश का नुकसान है। पर जो हम नई चीजें लेने वाले हैं उसमें हम ये चेक जरूर करें कि हम क्या ले रहे हैं, क-, वो चीज का मेड इन कहाँ लिखा हुआ है। ये मेरी आप सबसे दरख्वास्त है और ये मेरे अपने आप से भी वादा, वायदा है। धन्यवाद। जय हिंद।